Tahir Gora के शो बिला तकल्लुफ़ में मैं हलीमा सादिया आपको खुश आमदीद कहती हूँ। आज हमारी बातचीत होगी भारत में Ram Mandir के इफ्तिताह की तैयारियों के हवाले से। रूस यूक्रेन जंग के तनाज़ुर में कहा जा रहा है कि यूक्रेन हार की तरफ बढ़ रहा है, इस पर आपकी राय हमारे व्यूअर्स जानना चाहेंगे। इसराइल पर Ceasefire का दबाव बढ़ रहा है, इस हवाले से आपका क्या तज्ज़िया है? सोशल मीडिया पर चहमगोइयाँ हैं कि Dawood Ibrahim कराची के अस्पताल में शदीद बीमार हैं, यहाँ तक अफवाहें गर्म हैं कि उनको जहर दे दिया गया है। आखिर में इमरान खान की पार्टी के वर्चुअल जलसा के बारे में आपका तबसरा सुनना चाहेंगे। तो बातचीत का आगाज़ करते हैं भारत में Ram Mandir के इफ्तिताह की तैयारियों के हवाले से। आ, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी 22 जनवरी को इसका इफ्तिताह करेंगे। आप इन एडवांस इसको कैसे देखते हैं और इस मौका पर क्या तबसरा करेंगे?
देखिए, ये बहुत शुभ की घड़ी है। भारतीयों को, भारत को इस बात का इंतज़ार था कि लॉर्ड राम के मंदिर को वो दोबारा अयोध्या की सेक्रेड धरती पे देख सकें, तो वो शुभ घड़ी आ गई है। Ram Mandir की कंस्ट्रक्शन ऑलमोस्ट मुकम्मल हो गई है, अगरचे जो इत्तलात हैं वो उसकी और भी जो है तज़ीनो ताइश का काम जारी रहेगा इस इफ्तिताह के बाद भी, लेकिन जो तारीख़ हम तक सामने आई है वो ये है कि 22 जनवरी 2024 को प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी इफ्तिताह करेंगे। और ये भी इत्तलात हैं कि ऑलमोस्ट 6000 डिग्निटरीज़ जो हैं उसमें शिरकत करेंगे। और इसमें यूपी की सरकार ने ज़ोर दिया है, चूँकि अवाम का जोश व जज्बा है, एक रेवरेंस है, तो वो कह रहे हैं कि भाई इतनी तादाद में ना पहुँचें। फिर उसके बाद ये मंदिर तो अब हमेशा के लिए है ही है, उसके बाद आए, मगर जिस दिन इफ्तिताह का दिन है यानी 22 जनवरी को, उस दिन वो ये कह रहे हैं कि अपने अपने मंदिरों में जहाँ जहाँ जिस शहर में आप रहते हैं वहाँ पे पूजा कीजिए। और I am sure कि इसको लाइव दिखाया जाएगा, तो टेलीविज़न की स्क्रीन पर करोड़ों लोग, मिलियंस एंड मिलियंस इसको वॉच करेंगे। तो ये भारत की सिविलाइजेशन में एक इंतहाई मॉडर्न समय में एक एक इंतहाई अहम मोड़ है। और मैं ये समझता हूँ कि बिलाशुबा ये एक बहुत ही मुक़द्दस दिन है जब प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी इसका इफ्तिताह करेंगे, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, इन्होंने कोविड के ज़माने में जब इसकी बातचीत शुरू हुई थी तो कुछ बातचीत की थी, गए थे उस लोकेशन पे गए थे। तो अब आप देख रहे हैं स्क्रीन पे कि ये इसकी जो तैयारियां हैं मुकम्मल होने को हैं और ये एक बहुत ही खूबसूरत बिल्डिंग है। इसके हम देख रहे हैं, आर्किटेक्ट देख रहे हैं। तो हमारी भी बड़ी ख्वाहिश होगी, आपकी मेरी भी, कि अगर हम बाईस जनवरी के बाद जब भी कभी भारत गए तो पूरी कोशिश होगी कि हम भी दर्शन के लिए जाएं और लॉर्ड राम के शहर लाहौर जो उन्होंने अपने बेटे के लिए बनाया था, जहाँ पे आप और मैं पैदा हुए, तो अगर हम लॉर्ड राम की जन्मभूमि पे जा सकें, उनके इस मंदिर को देख सकें, तो वो जो लाहौर का नाता है अयोध्या के साथ, वो बड़ा ही खूबसूरत नाता है। लाहौर भी लॉर्ड राम की धरती है और अयोध्या तो बहुत ही सेक्रेड धरती है। तो मैं ये समझता हूँ कि ख़ास तौर पर धर्मा के लिए, हिंदू सनातनी धर्म के लिए ये एक बड़ा ही अहम मुकाम है। Prime minister Narendra Modi world wide ये मैसेज दे रहे हैं कि जहाँ वो सभी धर्मों से प्यार करते हैं, मगर वो अपने धर्म को इंटैक्ट करने के लिए, उसको अपनी हिंदुओं की तहज़ीब को बरकरार रखने के लिए वो तमाम इकदामात कर रहे हैं बहुत ही पीसफुल तरीके के साथ। और मैं ये समझता हूँ कि सब हिंदुओं के लिए इंक्लूडिंग my self, ये एक बहुत ही शुभ घड़ी का दिन है।
चलिए बात करते हैं।
होगा।
जी यकीनन इसमें बहुत सारा शुभकामनाएं होनी चाहिए क्योंकि एक अहम मोड़ है और अहम मोड़ के साथ साथ एक बहुत कंट्रोवर्शियल चीज़ रिजॉल्व भी होने जा रही है। चलिए अब आते हैं रूस यूक्रेन जंग की तनाज़र में। यूक्रेन को अभी तक ना अमेरिका से मदद मिल रही है और ना यूरोपियन यूनियन से। यूक्रेन के सदर ने हाल ही में अमेरिका का भी दौरा किया और यूरोपियन यूनियन का भी, मगर उन्हें फौरी तौर पर मदद नहीं मिल सकी। आप अब इस सूरत हाल को कैसे देखते हैं?
देखिए, ये एक खौफनाक टर्न है, ना सिर्फ यूक्रेन के लिए बल्कि यूरोपियन यूनियन के लिए और अमेरिका के लिए भी, क्योंकि सदर व्लादिमीर पुतिन ने बहरहाल अपनी सक्सेस दिखाई है। उन्होंने अभी कुछ दिन पहले एक चार घंटे का वो एक तरह से मैराथन प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें लोगों के सवालात के जवाब दिए, सहाफ़ियों को जवाब दिए। तो वो ये बताता है सदर व्लादिमीर पुतिन का वो जो मैराथन प्रेस कॉन्फ्रेंस थी कि भाई I am back, क्योंकि मुख्तलिफ नंबर्स हैं, सिर्फ 2023 में ही अब तक जो कि साल ख़त्म होने वाला है, रूस ने अपनी तेल और एनर्जी की आमदन से कोई ऑलमोस्ट 200 बिलियन डॉलर से ज़्यादा आमदन हासिल की है। और यूक्रेन 50 बिलियन डॉलर लेने के लिए पहुंचा अमेरिका के पास, और अमेरिका जैसी सुपर पावर अपने ही इंटरनल पॉलिटिकल इश्यूज़ में इतनी फंसी हुई है कि उनको 50 बिलियन डॉलर नहीं दे सकी। यूरोपियन यूनियन से वो 50 बिलियन यूरो लेने के लिए गया तो यूक्रेन का सदर, वहाँ से उनको नहीं पैसा मिला। इसमें सिर्फ पैसे की बात नहीं है। अब देखने वाली बात यह है कि वो तो पहले तो 50-50 बिलियन लेना था, उससे क्या बनना था, कोई एक आध साल या छः महीने गुजर जाने थे। रूस तो खुद अपनी आमदन उस, उन्होंने 2023 में कोई ढाई सौ बिलियन डॉलर उनकी अपनी आमदन हो गई मिनिमम मिनिमम। तो उनको तो किसी के आगे हाथ नहीं फैलाने, हालांकि उन पर इतनी शदीद सैंक्शंस लगी, सब कुछ हुआ, लेकिन Russia is making money through its oil resources. Ukraine के पास आमदन का कोई ज़रिया नहीं है। यूक्रेन में जितनी डिस्ट्रक्शन हुई है, उस डिस्ट्रक्शन को असर नौ तमीर दोबारा से करने के लिए जो नंबर्स आ रहे हैं वो साढ़े सात सौ, आठ सौ बिलियन डॉलर के आ रहे हैं। अच्छा, रूस के लिए ये जिस तरह वो पैसे कमा रहा है, उनके लिए सात सौ, आठ सौ बिलियन डॉलर भी दो तीन साल में आ जाएंगे उनके पास। तो यूक्रेन के पास तो अपना ढेला नहीं है। अच्छा, इस सारी सिचुएशन में सिर्फ यही मसला नहीं है, यूक्रेन की अब तक की जो परफॉर्मेंस रही है जंग के हवाले से, या यूक्रेन के अंदर भी मिलिट्री के अंदर भी कॉन्फ्लिक्ट्स हमने अब देखे, ज़ाहिर है ये चीज़ें छुपी नहीं रह सकती। हम ये समझें कि जी ये अब दो सालों में हर चीज़ बेहतरीन हो रही है, तो वो भी सामने आई। फिर वेस्टर्न वर्ल्ड में चाहे इवन कनाडा हो, अमेरिका हो, यूरोपियन यूनियन हो, वो सारे के सारे जो लोग हैं, वहाँ की जो अवाम है, वो यूक्रेन को मदद देने के हक़ में नहीं है। वो ये सोचते हैं कि ख़ुद कोविड से हमें बाहर निकले अभी डेढ़ दो साल हुए हैं, बहुत सारी कोविड की जो इकनॉमिक बर्बादियां हैं वो दुनिया ने देखी हैं, वो लोग रिकवर करना चाहते हैं। अच्छा, फिर वो ये अब सवाल उठा रहे हैं, पहले लोगों का जज्बा था कि ठीक है जी रूस ने हमला किया है, ज़्यादती की है, यूक्रेन को पैसे मिले, अमदाद मिले, तो अब लोग कह रहे हैं कि भाई किस बात पे, यूक्रेन ने अब तक क्या अचीव किया है, कितना पुश किया है रूस को। अच्छा, यूरोपियन यूनियन के बहुत सारे ममालिक, मुझे याद है पिछले कुछ महीने पहले फिनलैंड की एक प्राइम मिनिस्टर थी, तो उनकी मैं बात सुन रहा था, तो उनसे किसी ने पूछा कि कब तक आप यूक्रेन का साथ देंगी। तो उन्होंने कहा जब तक रूस हार नहीं जाता। तो मैं तब भी मैंने सोचा था और आज भी सोचता हूँ कि रूस कैसे हारेगा।
ये तो एक कंट्रोवर्शियल जोन रहा है बहुत अरसे से यूक्रेन।
कंट्रोवर्शियल जोन भी रहा है, लेकिन इसके साथ देखने वाली बात यह है कि अगर वेस्टर्न वर्ल्ड ये समझती है कि भाई ये रूस को हम हरा देंगे, ऐसा नहीं हो सकता। ब्लैक एंड वाइट नहीं है कि जी आपने पहलवानों की तरह रूस के लगा दिए जो है कंधे ज़मीन पे झुका दिए, उसके लगे भी हैं कंधे ज़मीन पर, फिर वो उठ खड़ा हुआ है। ऐसा ही होता है ना पहलवानों की कुश्ती में, आप पिछाड़ भी खाते हैं फिर आप उठ खड़े होते हैं नई एनर्जीज के साथ। रशिया बहरहाल एक बहुत बड़ा मुल्क है, उनके पास वसाइल भी हैं। उन्होंने दूसरी जंग अजीम में नाजियों को हराया, उनके अपने मिलियंस एंड मिलियंस लोग मारे गए, मगर वो डटे रहे। ठीक है, आज के मॉडर्न ज़माने में कोई मरने को तैयार नहीं है, लेकिन फिर भी वो मर रहे हैं। अब क्या हो रहा है, रूस के पास पैसा आया तो व्लादिमीर पुतिन ने कहा, जो उनके लोग आर्मी में मर रहे हैं उनको कहा जी जो मरे हैं, जो ज़ख्मी हैं, ये लीजिए हज़ारों लाखों डॉलर, उसने फेंके।
सस्टेनेबिलिटी चाहिए होती है, कुछ ना कुछ फ़र्क चाहिए होता है पहले से, और फिर एक war zone, continuous war zone में आप कितनी को बेहतरी कर सकते हैं, यानी आप कितना को बिल्ट अप कर सकते हैं।
फ़र्क चाहिए था या या बिल्कुल,
हमारे पास बहुत सी ज़िंदा मिसालें हैं, बहुत सी जगहों पे जो अभी भी वॉर चल रही है, जो वॉर के एरियाज़ हैं, जो वॉर जोन एरियाज़ हैं, वहाँ पे अभी भी प्रॉब्लम्स हैं, वो रिजॉल्व नहीं होती। तो इतने पिवटल पॉइंट पे जबकि हम वर्ल्ड क्राइसिस पे हैं, हमें ये सोच के चलना है कि किस जगह पे क्या होना पॉसिबल है।
हाँ, और फिर ये कि ये जो ये जो सोच है अमेरिका की भी, ये भी कि भाई हमने सैंक्शंस लगा दी रूस पे, रूस को हम तने तनख्वाह करने का, ऐसा भी नहीं हुआ। अभी पिछले हफ्ते ही व्लादिमीर पुतिन का रेड कारपेट इस्तकबाल हुआ है यूएई में, सऊदी अरब में, और ये दोनों मुल्क जो हैं अमेरिका के इत्तेहादी हैं, लेकिन उन्होंने परवाह नहीं की, बिकॉज़ उनके साथ जो रूस के साथ उनकी तजारत है, सिर्फ तेल की तजारत ही नहीं। हमने यूएई में देखा, आपने हमने कई बार देखा, जब भी हम जाते हैं वो रूसी हर मॉल पे ज़ुबान लिखी होती है, अंग्रेज़ी, अरबी, रूसी।
बहुत सारे रशियन वैसे भी बहुत ज़्यादा कल्चर के अंदर काम करते हुए नजर, यानी हर सतह के ऊपर बहुत।
ठीक ठीक, मतलब इसलिए कि का काम कर रहे हैं। हाँ, अभी हम यूरोप में थे तो यूरोप की ट्रेनों में रूसी भी हैं सारे, स्विट्ज़रलैंड में ये। तो अब दुनिया एक ग्लोबल विलेज है। अब ऐसा नहीं हो सकता कि अमेरिका ने ये सोचा कि जी ये रूसी हैं, इनको गर्दन से पकड़ के हम दुनिया से अलग कर देंगे, और ये व्लादिमीर पुतिन है, इनकी इकॉनमी का हम बेड़ा गर्क कर देंगे। भाई कर दिया आपने, बड़े खुश हुए आप पहले छः महीने एक साल, उसके बाद वो वापस आए। अच्छा, खुद रूस से इतना ज़्यादा तेल इनडायरेक्टली ख़रीदा है यूरोपियन मुल्कों ने, रह ही नहीं सकते। आपने अपनी इकॉनमी तो नहीं चल बर, बर्बाद होने देनी।
रिसोर्सेज की अहमियत से कभी भी इनकार नहीं हो
रिसोर्सेज भी है, एनर्जी भी चाहिए। तो इस सारी सिचुएशन में अब ये है कि उस बेचारे यूक्रेन की जो इकॉनमी है मांगे तांगे की है, उसके पास तो कुछ है नहीं। अब वो अवाम जो है वेस्टर्न वर्ल्ड में, मैं फ्रांस 24 टीवी बाकायदगी से देखता हूँ, वो जर्मन का जो है डॉयचे जो उनका है टीवी, वो फिर ये अल जजीरा भी और भी सारे टीवी, सी एन एन, तो सब पे ये डिबेट चल रही है गुज़श्ता दो तीन हफ्तों से कि भाई ये यूक्रेन का मुस्तकबिल क्या है। सब ये कह रहे हैं कि भाई हमारी जो अवाम है, वेस्टर्नर कमेंटेटर कह रहे हैं कि हमारी अवाम डिवाइडेड है। उधर हंगरी का जो है प्राइम मिनिस्टर वो वाज़े तौर पर कह रहा है, वो उसको घुसने नहीं दे रहा यूक्रेन को यूरोपियन यूनियन में, विक्टर ऑरबान जो है। इधर योगोस्लाविया, योगोस्लाविया कह रहा हूँ, बल्गेरिया में भी यही इशू चल रहा है। पोलैंड भी पहले पहले तो बड़ी खुल के अमदादें दी, आजो जी ट्रक गुजर रहे हैं, फिर उन्होंने देखा कि उनके ट्रक ड्राइवरों का बिजनेस खुद पोलैंड वालों का बर्बाद हो गया इस हमदर्दी के चक्कर में। तो वो कोई भी अपने जो बेचारा आम आदमी होता है अपनी पेट पे लात नहीं मार सकता। तो ये सारे वो फैक्टर्स हैं। अच्छा, फिर अवाम ये कह रही है, पोल, पोलिश अवाम सारी नहीं, फोर्टी परसेंट होगी, यूरोपियन यूनियन में भी थर्टी फोर्टी परसेंट होंगे। वो जो अभी गीर्ट विल्डर्स इलेक्ट हुए हैं नीदरलैंड के, वो तो खुलम खुला कह रहे हैं ना, अभी वो शायद प्राइम मिनिस्टर हो जाएं।
क्या ये इसका साथ का ताल्लुक तो बदलती हुई सूरत हाल, ग्लोबल सिचुएशन का बदल जाना एक बहुत बड़ा फैक्टर है जिसके अंदर के पूरी डायमेंशन पॉलिटिक्स की जो है शायद वो बदलती
सूरत हाल से बल्कि। अच्छा, फिर ये जो है ना, जो मैंने अभी शुरू में बात की कि ये जो अमेरिका का ख्वाब था या फिनलैंड की प्राइम मिनिस्टर ने कहा या और कि भाई हम रूस को बिल्कुल शिकस्त दे देंगे, पॉसिबल नहीं है। अच्छा, रूस भी बिल्कुल शिकस्त नहीं दे सकता किसी को, मतलब किसी बड़े मुल्क को। अगर रूस से हम ये तवक्को करें कि अमेरिका को शिकस्त दे देगा, यूरोपियन यूनियन को शिकस्त, वो नहीं दे सकता, कोई भी किसी को शिकस्त नहीं दे सकता। हाँ, यूक्रेन एक छोटा मुल्क है, अगर दुनिया पीछे यूक्रेन के ना खड़ी हो तो यूक्रेन अब तक नज़र ही ना आ रहा होता, तितर बितर हो चुका होता, रूस उसको हिस्से बखरे कर चुका था। पहले भी उसने क्रीमिया का हिस्सा अलग किया था। तो मैं ज़ाती तौर पर यह समझता हूँ, मैं इसमें रूस की या व्लादिमीर पुतिन की वकालत नहीं कर रहा, मैं ग्राउंड रियलिटीज़ बता रहा हूँ। ग्राउंड रियलिटीज़ ये हैं कि ये जो हार और शिकस्त के ख्वाब होते हैं ना, किसी भी देश के या किसी भी ब्लॉक के, कि हम जी सैंक्शंस लगा के दीवार पे लगा देंगे, अब वो काम नहीं करते, अब दुनिया मुख्तलिफ है।
उस और उसके साथ साथ हर हर आ, मुल्क का अपना रोल है एक, और उसमें उसकी एक पूरी हिस्ट्री है, आप उसको डिनाई करके नहीं चल सकते। रूस हमेशा से हिस्टोरिकली बहुत इंपॉर्टेंट रहा है।
ऑफ कोर्स, ऑफ कोर्स।
तो चलिए अब इधर आते हैं कि रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने पिछले हफ्ते चार घंटे का एक शो किया और आप इस शो पर अभी थोड़ा सा जैसे आपने टच किया, प्लीज़ मज़ीद थोड़ी सी हमारे व्यूअर्स को बताइए कि आप क्या सोचते हैं।
देखिए, व्लादिमीर पुतिन ने अभी ये जो चार घंटे की मैराथन प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जो कॉन्फिडेंस आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, जो जो मतलब मुस्कुराहट नज़र आ रही है, जो कॉन्फिडेंस, तो वो बताती है कि वो कितना वेल ऑर्केस्ट्रेटेड था। उन्होंने दिखावे के लिए सख्त सवालात भी लिए, मगर वो दिखावा था। अब ज़ाहिर है रूस रूस है, कोई कनाडा नहीं है, कोई यूरोपियन यूनियन नहीं है जहाँ फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन हो। अब तो यहाँ पर भी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन बिल्कुल और तरह हो चुका हुआ है, यहाँ पर भी काफ़ी आर्केस्ट्रेटेड हो चुका हुआ है। लेकिन खैर मैं मानता हूँ कि रूस की तरह बुरा हाल नहीं है, लेकिन रूस का एक अपना स्टाइल है। अब रूस ने वो जो शो लगाया, अच्छा वो हर साल ही व्लादिमीर पुतिन लगाते हैं। ये एक ख़ास तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस, जैसे वो स्टेट ऑफ यूनियन एड्रेस होता है ना President of the United States का हर साल, इसी तरह ये भी हर साल उनका एक इवेंट होता है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि 2022 में व्लादिमीर पुतिन ने नहीं किया था, यानी ये बीच में गैप इसलिए आया था कि उस वक्त रूस वाकई परेशान था, अमेरिका और उनकी मदद से यूक्रेन ने उसकी मत मारी हुई थी, तो वो ज़रा मुश्किल हालात थे, तो उन्होंने उसको पोस्टपोन कर दिया था। इस बार जैसे कहते हैं ना कि come back on the stage वाली बात थी, उन्होंने कहा लो जी मैं वापस आ गया हूँ, अब पैसा भी कमा लिया है, हालात भी काबू में कर लिए, यूक्रेन को कहीं से पैसा भी नहीं मिल रहा और बर्फ़ें भी बड़ी शदीद पड़ रही हैं और रूस की जो आर्मी टैंक वो बहुत बुरे हालतों में है। तो उन्होंने कहा कि hey I am here, I am back. चीन का भी दौरा किया उन्होंने इस साल, ईरान का भी किया, बहुत सारे लीडरों को अपने मुल्क में बुलाया और आखिरी जो उन्होंने जिसे कहते हैं हथौड़ा मारा वो सऊदी अरब और यूएई का दौरा किया, जहां पे रेड कारपेट उनको मिला और ये वो मुल्क थे जो अमेरिका के इत्तेहादी हैं। अच्छा, पैसा भी दिखा दिया उन्होंने, पैसा अपनी फौज में भी फेंक रहे हैं, असला भी बना रहे हैं।
इकोनॉमिक स्टेबिलिटी बहुत अहम है और उसके साथ साथ आपका इंडिपेंडेंट इकोनॉमिकल एक्शंस लेना इस बात का सबूत है कि आप कितने मजबूत इस वक्त सस्टेन कर सकते हैं खुद को।
ऑफ कोर्स बहुत अहम। और फिर दुनिया ये भी देख रही है ना वेस्टर्न वर्ल्ड के, मैं ये नहीं कहता वेस्टर्न वर्ल्ड के पास रूस से कम पैसा है, रूस से बहुत ज़्यादा पैसा है, लेकिन वो पहले तो वो अपने अपने मुल्कों में लगाना चाहते हैं, फिर उन्होंने कुछ पैसा फेंक के देखा भी है, कुछ बिलियंस डॉलर यूक्रेन को, उसका हासिल उसूल उन्हें कुछ नज़र नहीं आता। अब वो वहाँ के लोग ये सोच रहे हैं कि भाई मज़ीद हम कितना पैसा देंगे, ये तो अंधा कुआं है, पैसा फेंकते जाएंगे। हंड्रेड बिलियन डॉलर कोई छोटी रकम तो नहीं है ना, पचास बिलियन उनसे लेनी थी अमेरिकन से, पचास यूरोपियन यूनियन से, हो सकता है मिल भी जाए। अभी चूंकि अमेरिका की इंटरनल पॉलिटिक्स में वो भी चढ़ वो चल रही है बातचीत, वो चूंकि वो बिल पास नहीं हो रहे, खुद वो अमेरिका के एक स्पीकर कह रहे हैं, और जब ये मिस्टर ज़ेलेंस्की जो प्रेसिडेंट है यूक्रेन के, अभी वो वहाँ पे थे तो स्पीकर ने कह दिया अमेरिका के, उन्होंने कहा भाई हम क्यों पैसे दें, क्योंकि वो डेमोक्रेट पार्टी के नहीं है।
उतार चढ़ाव की सिचुएशन।
अच्छा, रिपब्लिकन में मिस्टर ट्रंप उनके सबसे मजबूत कैंडिडेट हैं और वो बड़े ख़िलाफ़ हैं यूक्रेन के। उनके पॉलिटिकल रीजंस भी हैं। वो ये कहते हैं कि ये जो सदर बाइडन ने यूक्रेन का कार्ड मेरे ख़िलाफ़ खेला और रूस के साथ मेरी दोस्ती की बातें करके मुझे उतारने की कोशिश की, वो बड़े मतलब माइन्यूट माइन मार्जिन से हारे थे प्रेसिडेंट ट्रंप। तो उनको वो गुस्सा, वो कहते हैं अच्छा फिर ठीक है। अच्छा, उनकी भी बहुत बड़ी फॉलोशिप है, आधा अमेरिका उनको चाहता है, आधा अमेरिका डेमोक्रेट को चाहता है। तो अब ये सिर्फ सिर्फ ये नहीं है, हुकूमतों का मसला नहीं है, अवाम भी, यूरोपियन अवाम की अक्सरियत भी जो है, अक्सरियत चले ना सही तो 40 टू 50 परसेंट वो भी हक में नहीं है यूक्रेन के। तो इस सारी सूरत हाल में व्लादिमीर पुतिन के चेहरे पे जो हमने देखी है मुस्कुराहट, हशाशत, बशाशत, वो मतलब साफ नज़र आती है कि वो जो पिछले साल वो अपने हवास खो बैठे थे।
हशाश बशाश, उसके लिए मैं ये कहती हूँ कि एक मिस्चीवियस स्माइल होती है। ये कहने जब कोई बच्चा शरारत में जीत जाता है तो वो कहता है कि अच्छा अब आप बताइए कि वो मिस्चीवियस स्माइल जो है वो उनके चेहरे के ऊपर नजर आती है।
जी। जी नहीं, वो मतलब वो फुल फ्लैज कंट्रोल है रूस पे। जिस तरह उन्होंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिस तरीके से वो आए हैं, लगता है वो अमिताभ बच्चन के तौर पर स्टेज में दाखिल हुए हैं, वो किसी बॉलीवुड हॉलीवुड के सुपरस्टार के तौर पर दाखिल हुए हैं।
वो तो उनका हमेशा से स्टाइल रहा है।
हाँ, लेकिन नहीं, इस बार तो वो चूँकि जंग का जो पिछला साल था वो उनके लिए बड़ा भारी था, मगर उन्होंने अपने अपने आप को दिखाया है कि वो बड़े आ, मतलब सॉलिड हो गए हैं।
चलिए चलिए, इस वक्त दो अहम मसाइल हैं, इनकी तरफ वापस आते हैं। ये बहस भी मगरबी प्रेस में ज़ोर पकड़ती जा रही है कि इसराइल और हमास की जंग छिड़ जाने के बाद प्रेस और मगरबी दुनिया में यूक्रेन की अहमियत कम हो गई है। आप इस दलील को कैसे देखते हैं? क्या ये वाकई ऐसा है?
बिल्कुल ऐसा हुआ है, मगर इससे जो मेरा एक जुड़ा हुआ सवाल है जो हम सब के सोचने के लिए है कि अगर रूस और यूक्रेन का जो मसला है वो हमास और इसराइल के जंग की वजह से, हमास जो गज़ा की पट्टी पे जो छोटी सी पट्टी है, ठीक है, उसमें दो मिलियन लोग रहते हैं, उसने कब्ज़ा किया हुआ है, और इसराइल भी एक छोटा मुल्क है। अगर इन दो छोटे प्लेयर्स की बड़ी लड़ाई है, मैं ये नहीं कहता छोटी लड़ाई है, दो छोटे प्लेयर्स की ज़रा एक बड़ी गंभीर लड़ाई की वजह से अगर वेस्ट का प्रेस और वेस्ट की हुकूमतें इतनी परेशान हुई हैं कि यूक्रेन से उनकी तवज्जो हट गई है, तो फिर इन सारी हुकूमतों को, इस प्रेस को सोचना होगा कि इनकी क्या औकात है कि अगर वो रूस और यूक्रेन की जंग के तनाज़ुर में इसराइल और हमास के फड्डे को टॉलरेट नहीं कर सके या उसको एब्जॉर्ब नहीं कर सके, तो फिर ये किस बड़ी जंग की जीतने की बात कर रहे थे रूस से?
मेरा ख्याल है वैसे भी इसके बहुत से पहलू ये भी बहुत से पहलू में से एक पहलू ये भी निकलता है कि इस वक्त हम कोई भी जंग अफोर्ड करते ही नहीं हैं दरअसल।
यस।
दरअसल जो सिचुएशन जिसमें हम आई द वे यानी ग्लोबली हमें देखना है, हमारी ग्लोबल वार्मिंग की सिचुएशन देख लीजिए, हमारी कोई भी सिचुएशन देख लीजिए, ना पॉलिटिकली ना इकोनॉमिकली ना इकोलॉजिकली हम अफोर्ड ही नहीं करते। मेरा ख्याल है ये बहुत बड़ा ट्रॉमा है। आप कह रहे हैं छोटी मिलिट्री वाइज तो Israel had always been a very very strong military power.
जी।
तो वो इलाका ज़रूर छोटा है, लेकिन इसमें तो फिर बात वही है कि मजबूत कौन ज़्यादा है।
नहीं देखिए ना, मैं ये ये मैं भी कह रहा हूँ कि ये छोटे प्लेयर्स की एक बड़ी जंग है उनके हिसाब से, और है। लेकिन रूस और यूक्रेन की जंग वो इससे बड़ी जंग थी, बहुत बड़ी जंग है, क्योंकि उसमें direct involve America, European Union पीछे आ गए, सब कुछ उन्होंने किया। अभी इसमें तो पीछे नहीं आ रहे, सिर्फ ज़बानी कलामी हमायत हो रही है, ज़्यादा से ज़्यादा अमेरिका ही असला दे रहा है, मगर वो वाली बात नहीं है। मगर उस फड्डे ने, यानी इसराइल और हमास के फड्डे ने, जो हमास की दहशतगर्दी की वजह से शुरू हुआ, उसने अगर वेस्टर्नर प्रेस को और वेस्टर्नर हुकूमतों के होश उड़ा दिए हैं, और इसराइल और हमास के इस फड्डे ने रूस यूक्रेन की जंग को भुला दिया है, तो फिर इससे अंदाज़ा करें कि ये जो प्रेस है, इतना ह्यूज प्रेस है, ये फिर हवा के वो जो है ना बुल्ले के साथ ही चलता है ना, ये कुछ सॉलिड प्रेस तो नहीं हुआ ना। ठीक है, वो थोड़ी बहुत बात कर रहे हैं, लेकिन वो बात हो ही नहीं पा रही इनसे।
यानी आपका मतलब ये है कि राय की अहमियत नहीं है एज सच। वो प्रेशर जो एक ज़माने में दबाव जो एक हुआ करता था प्रेस का, वो ख़त्म हो गया, वो रोल ख़त्म हो गया।
प्रेस अब पार्टी बन चुका है पूरी दुनिया में। अब वो दबाव लेने की बजाय दबाव देने के चक्कर में होता है। वो खुद एक फरीक के तौर पर ना, कि जी वो अब ओपिनियनेटेड इतना हो चुका हुआ प्रेस, सारा इंटरनेशनल प्रेस, कि उसमें रिपोर्टिंग कम रह गई है और वो पार्टियां बन गई हैं, कोई इधर खड़ा है, कोई उधर खड़ा है, कोई कंजर्वेटिव्स के साथ खड़ा है, कोई लिबरल कुव्वतों के साथ खड़ा है, जो भी सो कॉल्ड लिबरल होती हैं या सो कॉल्ड कंजर्वेटिव होती हैं, कोई सेंटर लेफ्ट कोई सेंटर राइट के साथ खड़ा है। तो बस अब इसी तरह की दुनिया है जिसमें हम जी रहे हैं।
चलिए अब आते हैं फ्रांस, जर्मनी और बरतानिया समेत दुनिया के बेशतर ममालिक ने इसराइल में सीज़ फायर के सिलसिला को के दबाव को बढ़ा दिया है।
भारत ने भी सीज़ फायर के लिए यूएनओ में वोट दिया है। आइंदा आने वाले दिनों में आप सीज़ फायर का ये एक मुसलसल सवाल है जो मेरा ख्याल है हम हर सेशन में करते हैं, क्योंकि हर दफ़ा कोई ना कोई पॉइंट होता है। तो प्लीज़ इस पर थोड़ा सा हमारे व्यूअर्स को शेयर कीजिए, आप क्या सोचते हैं?
देखिए, Ceasefire का या मुस्तकिल Ceasefire का क्या इम्कान है, इससे पहले वो जो अब बड़े बड़े देशों का दबाव बढ़ रहा है इसराइल पे, मैं उसकी तरफ आता हूँ। और भारत का आपने जिक्र किया तो यूएनओ में पिछले हफ्ते ही एक वो वोट हुआ था कि जी Ceasefire होना चाहिए। उसमें अमेरिका ने वीटो किया था, लेकिन भारत ने भारत रिकग्नाइज करता है कि हमास ने टेररिज्म की थी, मगर भारत ने भी वोट डाला कि भाई ये Ceasefire होना चाहिए। अब तक की इत्तलात के मुताबिक उन्नीस बीस हज़ार फ़लस्तीनी भी मारे जा चुके हैं।
आम शहरी का के लिए ये बहुत बड़ा चैलेंज
अच्छा, फिर सिर्फ उन्नीस बीस हज़ार तादाद बहुत बड़ी होती है, मगर इसके साथ साथ दो ढाई मिलियन लोग जो हैं उनको खाने को कुछ नहीं मिल रहा। अभी पूरी दुनिया ने देखा कि जैसे ही ट्रक घुसे खाना लेकर, तो ट्रकों पे बेचारे भूखे लोगों ने यलगार कर दी। मतलब इसमें कई सोशल मीडिया पे ओपिनियन चल रही है कि ये तो जी भूखे होते हैं इस तरह के, लेकिन आप मतलब मैं उन लोगों से पूछता हूँ कि अगर आप भी डेढ़ दो महीनों से मतलब पानी नहीं है, कोई भी दुनिया का हो, चाहे वो उसकी सोच अच्छी है या बुरी है, सब इंसान है, तो वो उन्होंने भी अटैक कर दिया। वो मतलब जाहिर है एक नेचुरल सी बात है। इस सारी सिचुएशन में भारत ने भी जो कदम उठाया वोट देकर, वो एक अच्छा कदम है। भारत ने अपने भारत ने अपने जेस्चर को कायम रखा।
ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स के
मैं इस पर जो भारतीय हमारे कुछ ऐसे बहन भाई हैं, काफ़ी हैं उनकी तादाद भी, जो सोशल मीडिया पे जो मोदी जी के परस्तार भी हैं, लेकिन इस बात में बड़ा शदीद इख्तलाफ कर रहे हैं मोदी जी से कि भाई मोदी जी ने नहीं किया। वो बहुत इसराइल की हमायत करते हैं, मैं भी इसराइल की बहुत हमायत करता हूँ, मतलब अनकंडीशनल मेरी हमायत होती है। लेकिन एक सवाल भी होता है कि उस हमायत वो ठीक है हमारी, चूँकि इसराइल के साथ बहुत ज़्यादतियाँ हुई हैं, यहूदियों के साथ बहुत ज़्यादतियाँ हुई हैं, हम उनके साथ खड़े हैं, लेकिन जब ये पॉलिटिकल बात आएगी कि जी हमने तो बगैर किसी कंडीशन के इसराइल के साथ खड़े होना, तो मैं उन जो हमारे बहन भाई हैं भारतीय जो बहुत ही अनकंडीशनल इसराइल के साथ खड़े होते हैं, मैं उनसे एक सवाल पूछता हूँ कि क्या भारत के साथ हर मसले पे इसराइल के साथ खड़ा होता है? अभी ये अमेरिका में वो एक चल रहा है जी कि भारतीय किसी हुकूमत के कनेक्शन की वजह से किसी आ, आ, मतलब आ, एक खालिस्तानी लीडर पे हमले का इम्कान था, या जैसे हमारे कनाडा में प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो ने एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगाया, अभी तक उसके मुकम्मल हकाइक सामने नहीं आए, हम कुछ नहीं कह सकते, लेकिन क्या इसराइल ने कोई हमायत में बात की? अच्छा, फिर मतलब देखिए फ्रैंकली जो हमारी ज्यूइश कम्युनिटी है वो बहुत प्यार करती है हिंदू कम्युनिटी से, और हिंदू कम्युनिटी भी बहुत प्यार करती है, लेकिन ये जो बहुत सारे जो इश्यूज़ हैं जैसे ये है मसला जो हिंदू सिंबल है एक बहुत ही नोबल सिंबल है हिंदुओं के लिए, वो यहूदियों में अब मशहूर हो चुका हुआ है कि वो जो है वो सिंबल जो है वो ठीक नहीं है। तो यहूदी तो इस बात को नहीं समझते। अभी हमारे ब्रैम्पटन में ही एक मंदिर के अंदर हनुमान जी का एक वो हुआ है, बहुत बड़ा स्टैच्यू लगा है, मंदिर की प्राइवेट प्रॉपर्टी में है, सिटी के प्रॉपर्टी में भी नहीं है। तो उस पर जो बात आई है तो उसमें मैं देख रहा हूँ सोशल मीडिया पे बहुत सारे जूस जो हैं वो साथ नहीं दे रहे। मुझे कोई इख्तलाफ नहीं है, अगर नहीं मैं साथ देते, हर एक की अपनी अपनी राय है, डिबेट होती है, लेकिन हमारे जो जज्बाती बहन भाई हैं ना, हिंदू बहन भाई, वो वो मतलब ऐसे ही जज्बाती हो जाते हैं ये सोचे समझे बगैर कि भाई इसराइल या यहूदी बहन भाई हर मामले में तो उनके साथ नहीं खड़े। कश्मीर के मसला पे कितना बात कर दी है, ठीक है ना, वो
और पॉलिटिक्स में बायलैटरल रिलेशंस बहुत अहम होते हैं, उसमें कोई वन वे ट्रैफिक चलाना मुमकिन नहीं होती।
अच्छा, फिर जो अरब देश हैं, ख़ासतौर पर ये जो रिच देश हैं, सऊदी अरब, बहरीन, कतर को छोड़ के बाकी जो हैं, ये सब के सब भारत के साथ इनके बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। इवन कतर के भी बुरे ताल्लुकात नहीं हैं, सिर्फ एक मसला पे वो जो छः नेवी के ऑफिसर्स हैं वो कुछ थोड़ा बहुत तनाज़ा चल रहा है, उसके अलावा कतर के भी अच्छे ताल्लुकात हैं भारत के साथ। अब भारत को क्या पड़ी हुई है कि वो इसराइल का अनकंडीशनल साथ दे के उनकी जो पब्लिक कंजम्पशन है उसको ख़राब करे। अच्छा, यूएई, सऊदी अरब हो, वो हमास के हक में नहीं है, they don't like Hamas, लेकिन उनकी पब्लिक कंजम्पशन है, वो कोई फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ बात तो नहीं करेंगे, हमास के ख़िलाफ़ वो बात कर देंगे। इस सारी सिचुएशन में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हो, भारत की सरकार, वो सबके साथ अच्छे ताल्लुकात कर रहे हैं। अच्छा, फिर ऐसा भी नहीं है कि उनके पार्लियामेंट यूएन की जनरल असम्बली में ये वोट देने से Ceasefire के लिए कोई इसराइल के साथ ताल्लुकात भारत के ख़िलाफ़ हो जाएंगे, ऐसा भी नहीं है। इसराइल भी मेच्योर मुल्क है, उनको भी पता है कि ये भारत के लिए पब्लिक कंजम्पशन का मसला है, भारत की बात करेगा। अगर अब Ceasefire की बात फ्रांस, जर्मनी, बरतानिया जैसे देश कर रहे हैं इसराइल के साथ, तो भारत को क्या मसला है? भारत को बुरे बनने की क्या ज़रूरत पड़ी हुई है? क्योंकि भारत के इसराइल के साथ भी अच्छे ताल्लुकात हैं, अरबों के साथ भी अच्छे ताल्लुकात, और यही मेच्योर डिप्लोमेसी का खासा होता है।
चलिए जी, वापस चलते हैं अब और चलते हैं पाकिस्तान की तरफ। सोशल मीडिया पर अफवाहें गर्म हैं कि Dawood Ibrahim को कराची में जहर दे दिया गया है।
मज़ीद अफवाहें ये गर, गरम है कि वो हलाक हो गए हैं। आ, मगर हुकूमत पाकिस्तान ने तो उनकी पाकिस्तान में मौजूदगी को कभी माना ही नहीं जबकि वो अमेरिका को भी मतलूब है। तो फिर आप इस सिलसिले पे क्या तबसरा करेंगे?
देखिए, Dawood Ibrahim के हवाले से सोशल मीडिया पे और मेनली फ्रॉम इंडियन साइड पे uh, कोई दो दिन से ये चल रही है कि भाई उनको किसी ने जहर दे दिया। इंडियन मेन स्ट्रीम के जो अखबारात हैं वो ये लिख रहे हैं कि उनको सोर्सेज ने बताया है कि वो हॉस्पिटलाइज ज़रूर हैं। अच्छा, फिर संडे को ये काफ़ी ये अफवाहें चली और अभी भी चल रही हैं। इंटरनेट भी बंद हुआ। संडे को इमरान खान की पार्टी का वर्चुअल जलसा था। उनकी पार्टी का ये कहना था कि हमारे जलसे की वजह से हुकूमत ने इंटरनेट बंद कर दिया। मगर सोशल मीडिया पे ये भी कहा जा रहा है, चूँकि जैसा आपने अभी जिक्र किया अपने सवाल में, कि Dawood Ibrahim को तो पाकिस्तान मानता ही नहीं है कि वो पाकिस्तान में है। ये अलग बात है कि यहाँ टोरंटो में कई पाकिस्तानी कई पाकिस्तानी जिनका कराची से ताल्लुक है, वो आम महफिलों में कहते रहते हैं कि वो Dawood Ibrahim से उनकी मुलाकात हुई थी। मतलब हमें कह चुके हैं, आपको और मुझे कह चुके हुए हैं कि जी हाँ, वो मतलब ऐसे ही जैसे होता है महफिल में बैठे हुए बीस तीस बंदे, जी वो Dawood Ibrahim साहब के साथ हमारी मुलाकात हुई थी। अच्छा, ये कोई सीक्रेट नहीं है कि वो पाकिस्तान में है, मगर ऑफिशियली पाकिस्तान ने कभी नहीं मान इसको माना, क्योंकि भारत से ज़्यादा पाकिस्तान को मसला अमेरिका से है। भारत तो हाफिज सईद को भी कहता है मेरे हवाले करो, वो कभी हवाले नहीं किया ना। पाकिस्तान ने ये कहा है कि हाफिज सईद हमारे पास नहीं है, वो तो हमेशा कहते हैं ना हमारे पास है, लेकिन Dawood Ibrahim के बारे में वो यही कहते हैं वो हमारे पास नहीं है, क्योंकि अमेरिका को वो मतलूब है। अच्छा, तो इसलिए बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन है। अब पाकिस्तान से तो कंफर्म हो ही नहीं सकता कभी, पाकिस्तानी जर्नलिस्ट को बोल ही नहीं रहे इस पे, वो वो बेचारे कैसे बोल सकते हैं जो वहां रह रहे हैं। लेकिन जो जर्नलिस्ट थोड़े बहुत, जैसे आरजू काजमी का एक वीडियो क्लिप वायरल हुआ हुआ है, वो बहादुर हैं बेचारी, उन्होंने बोल दिया कि भाई जो जो हालात हैं, जो सिचुएशन है, उसमें लगता है कि कुछ कुछ दाल में काला है। उन्होंने ये बोला कि भाई इंटरनेट जिस तरह बंद हुआ, वर्चुअल जलसा के लिए कुछ दो तीन घंटों के लिए बंद हो जाता, वो पूरा दिन ही इंटरप्शन रही। वो इसलिए कि वो पाकिस्तान में वो सुना जिस हॉस्पिटल में वो हॉस्पिटलाइज हैं, अब किस वजह से वो हॉस्पिटलाइज हैं इसके बारे में हमें नहीं पता, इसके बारे में अफवाहें हैं कि उनको पॉइजन दिया गया। अब पाकिस्तान में तो कुछ भी हो सकता है, वो अपने एसेट्स को ही इरेज कर देते हैं जब बैनुल अक़वामी दबाव उन पर बढ़ता है। हमने कई ऐसे वाक़यात देखे कि जो जहादी थे वो एलेजडली मुबैना तौर पर कहा जाता है कि पाकिस्तान की एजेंसियों ने खुद ही उनका सफाया कर दिया, क्योंकि वो फैटिफ से भी जान बचानी है, अमेरिका को भी खुश करना है और अपनी इकॉनमी को भी ठीक करना है।
किस्सा मुख्तसर के केस ਨੂੰ ਠੱਪਣਾ है।
केस को ठपना भी है, वो मतलब जिसे कहते हैं ना छिपकली वाली के उसको ना निगल सकते हैं ना उगल सकते हैं वाली कैफियत है। तो ये कैफियत है। अब ये कैसे कंफर्म होगा, मैं नहीं कुछ कह सकता कि कभी ये इस तरह की खबरें कंफर्म हो सकेंगी या नहीं। इससे पहले भी कई बार ये ऐसी खबरें आई कि Dawood Ibrahim हॉस्पिटलाइज हो गए थे, फिर वो आ गए बाहर, तो वो आती रहती हैं। अब इस बार चूँकि वो बताया जाता है उनकी एज शायद सिक्सटी सेवन ईयर है या शायद इससे ज़्यादा, 1955 में वो अगर पैदा हुए हैं तो शायद 68 होगी।
लेकिन ये खबरें रुकती भी नहीं हैं, बिलाखिर जो भी होता है वो उस, और हम जिस दौर में रह रहे हैं अभी नेक्स्ट यही इसी तरफ हम आएंगे कि इतना अजीब दौर है, जैसे कि इमरान खान का पार्टी का वर्चुअल जलसा हो और एआई की मदद से इमरान खान का मैसेज भी इस वर्चुअल जलसा में पेश किया गया।
हाँ। फिर सोशल मीडिया जी जी
आप इस जलसे को कैसे देखते हैं? अब आप देखिए वर्चुअल रियलिटी, तो इसमें खबरें, अब आप बताइए, आप इस पर तबसरा कीजिए।
जी, देख देखिए ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग है। वैसे तो वो इंतहाई बोर जलसा था जो कल था। हम हमें जर्नलिस्टिकली मजबूरी होती है, हम कमेंट्री करते हैं, तो वो मैंने जलसा लगा दिया, साथ में और काम करता रहा कंप्यूटर पे, सामने चलता रहा, वो भी कोई पता नहीं तीन चार घंटे का काम था। तो उसमें कोई अमेरिका में रहने वाले, कोई और किसी जगह पे रहने वाले दो तीन नौजवान, दो तीन ख़वातीन, वो मॉडरेट कर रही थी। फिर हमारे कनाडा से, शिकागो से, ओहायो से, पेरिस से, स्पेन से कुछ ग्रुप बीस बीस तीस तीस के हॉल्स में बैठे हुए हैं मुख्तलिफ़ जगहों पे, कैलगरी से, टोरंटो से, वो अपनी उछल कूद कर रहे हैं, नारे लगा रहे हैं। और फिर उसमें कुछ जो चंद उनके लीडर जो जो मफरूर हैं, जैसे वो हमाद अज़हर है या वो एक सेनेटर थे जिन्होंने बाजवा, वो पाकिस्तान के चीफ आर्मी स्टाफ उस वक्त जो थे फॉर्मर, उनके लिए एक सख्त लैंग्वेज लिखी थी, तो काफ़ी उनको मार वार पड़ी थी। तो वो मुझे उनका नाम एकदम मेरे ज़हन से निकल रहा है। फिर वो एक और पीटीआई की एक सीनियर खातून लीडर हैं सरताज गुल। अच्छा, इस तरह के कुछ लोग थे, चूँकि जो मेन लीडरशिप है इमरान खान समेत वो तो जेल में है, शाह महमूद कुरैशी हों या उस ज़माने के जो मशहूर लोग थे फवाद चौधरी हों, तो वो तो सब जेल में बैठे हुए हैं और तौबा ताइब उनमें से कुछ लोग कर चुके हैं। तो ये वो जो थे ना, कुछ लोग बोल रहे हैं, किसी का मैसेज आ रहा है और वो इमरान खान के बारे में कहते थे कि ये एक रेड लाइन है, उसको टच ना कीजिए। वो रेड लाइन इस वक्त अडियाला जेल में बैठी हुई है उनकी। तो खान साहब का एक मैसेज आया। अब वो मैसेज उन्होंने एआई जो है ना, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आवाज़ में, ज़ाहिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की उर्दू की क्या प्रोनाउंसिएशन होगी, लेकिन उसमें बड़ी खूबसूरती की बात की कि वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने उसी तरह पढ़ा जिस तरह इमरान खान जैसे वो है ना, एक अरबिक का प्रॉफिट मोहम्मद के लिए इस्तेमाल होता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब मैं मजहबी आदमी नहीं हूँ, मैं भी ठीक से पढ़ रहा हूँ, मगर खान साहब से कभी ये पढ़ा नहीं जाता ठीक से, वो पढ़ते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुछ इस तरह का वो पढ़ते हैं। अच्छा, इसी तरह वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने भी इसी तरह पढ़ा जिस तरह खान साहब पढ़ते हैं। यानी जितने खान साहब नालायक हैं उतनी ही उनकी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस नालायक निकली। और वो इंतहाई एक बोर सा बेहुदा सा पैगाम था। वो पूरे का पूरा साढ़े तीन चार साल का, साढ़े तीन चार घंटे का, माफ़ कीजिए, वो जो जलसा था, वर्चुअल जलसा, वो एक बोरियत का आला शाहकार जलसा था, एज यूजल जिस तरह इनके होते हैं। लेकिन वो तो खैर जब इमरान खान कभी एक्चुअली लाइव जलसा करते थे तो फिर वो वहाँ भंगड़े पड़ रहे होते थे, बिरयानी चल रही होती थी।
वो भी एक अजीब कल्चर डेवलप हुआ।
हाँ, चलिए चलिए वो फिर भी मतलब बर्दाश्त हो जाता था। ये तो बिल्कुल ही बोरियत की इंतहाओं को छू रहा था। अब इस वर्चुअल जलसे से वो क्या साबित करने की कोशिश में थे? अब उनका ये कहना जी कि वो एक मिलियन लोग आ गए थे। एक मिलियन लोग तो अगर हमारे ये जो दोस्त हैं मेजर गौरव आर्या, उनका जब शो आता है तो वो एक मिलियन तो वो व्यूज़ वो उनके ही चार पाँच घंटों में हो जाते हैं। तो मतलब जो उनके अपने ऑफिशियल चैनल से शो शो आता है। तो अगर मेजर गौरव आर्या के एक मिलियन व्यूज़ आ गए तो ये पूरी पार्टी मिल के एक मिलियन व्यूज़ तो तीन चार घंटे में करके अब शायद दो मिलियन हो गए होंगे, क्योंकि वो जलसा पड़ा हुआ है यूट्यूब पे। तो what a big deal, ठीक है। अब ये व्यूज़ के खेल में इस तरह की जब ये बातें करती हैं बड़ी बड़ी पॉलिटिकल पार्टियाँ जैसे पीटीआई, तो हंसी आती है। अब देखने वाली बात यह है कि इस जलसे से क्या हासिल वसूल हुआ? कुछ भी हासिल वसूल नहीं हुआ, मैं मेरी ज़ाती राय में। तो देखते हैं कि पीटीआई आगे आने वाले दिनों में कहाँ खड़ी होती है।
चलिए जी, पाकिस्तान में इलेक्शन के सिलसिला में पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने आठ फरवरी को इंतखाबात करवाने का हुक्म इलेक्शन कमीशन को दे दिया है। आ, क्या आपको पाकिस्तान में कभी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होती नज़र आती है?
बड़ा ये मुश्किल सवाल है। मैंने तो पचहत्तर साल में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी मतलब पहले तो हम पढ़ा करते थे, फिर कम अज़ कम को पैंतालीस सालों से तो होश जब से हमने संभाला तो बाकायदगी से देख ही रहे हैं पाकिस्तान को, बहुत अंदर घुस के देख रहे हैं। पहले रहते थे।
सॉरी, मैं आपको यहाँ इंटरप्ट करूँगी।
जी।
मेरे जहन में बहुत कुलबुला रहा है ये सवाल कि हम इलेक्शन से चाहते क्या हैं दरअसल?
जी। नहीं,
इलेक्शन पॉलिटिकल प्रोसेस तो है, लेकिन ये पार्टी वो पार्टी ये कर लिया वो, यानी क्या पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का इलेक्शंस के साथ कोई ताल्लुक है भी या नहीं है?
बिल्कुल है, बिल्कुल है, बिल्कुल है। देखिए, अब मैं इसी तरफ आ रहा हूँ कि आठ फरवरी 2024 को अब लगता है कि इलेक्शन हो जाएंगे। अब ये इलेक्शन खटनाई में पड़े हुए हैं ऑलमोस्ट कोई डेढ़ पौने दो सौ डेढ़ पौने दो सालों से, जब से इमरान खान की सरकार गई है।
उस वजह से पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी बहुत बड़ी है। अब फिर ये बढ़ रही थी जब पीटीआई ने एक लाहौर हाई कोर्ट को एक पिटीशन दी थी जिस पर एक जजमेंट भी ले ली थी कि जी इलेक्शन जो है वो अभी ज़रा रोकें, ये जो ऑफिसर्स लग रहे हैं, रिटर्निंग ऑफिसर जो लग रहे हैं, ये ठीक नहीं है, ये सारे बददयानत है। तो फिर सुप्रीम कोर्ट ने इसका खुद नोटिस लिया फ्राइडे को और उन्होंने कहा कि नहीं, ऐसी बात नहीं है, ये इलेक्शन हम करवा के रहेंगे। अच्छा, पहले तो पीटीआई डेढ़ पौने दो सालों से कह रही थी कि भाई हम इलेक्शन कराना चाहते हैं, हम इलेक्शन कराना चाहते हैं। अब ये जो उन्होंने डिसीजन लाहौर हाई कोर्ट से लेकर आए थे पीटीआई, इससे साफ ये लगता है कि ये इलेक्शन में अब इंटरेस्टेड नहीं है, क्योंकि इनके मेजर लीडर अंदर बैठे हुए हैं, इनको लगता है कि इससे उनको काफ़ी नुकसान होगा अगर ये इलेक्शन आठ फरवरी को हो गए, तो उनका ये ख्याल था कि हम थोड़ा सा डिले करवाएं। अच्छा, जब डिले की बात है तो दूसरी पार्टियां भी सोचती थी, जैसे पीपल्स पार्टी, कोई हर्ज नहीं अगर डिले होते हैं तो शायद हम भी कुछ डिले होने से फ़ायदा उठा लेंगे। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि नहीं, ये इलेक्शन वक्त पर होंगे। क्यों? ताकि ये जो इंस्टेबिलिटी हुई हुई है ये ख़त्म हो। अब सवाल ये पैदा होता है कि आपका बुनियादी सवाल कि क्या ये इलेक्शन अगर हो जाते हैं तो उसके बाद पॉलिटिकल जो इंस्टेबिलिटी है ये ख़त्म हो पाएगी? थोड़ी ख़त्म हो पाएगी, क्योंकि जो भी रिजल्ट्स आएंगे, अगर इमरान खान की पार्टी के हक में ना आए, जैसा कि दिख रहा है, कुछ मैनूवरिंग भी होगी और कुछ इनके लोग भी अवेलेबल नहीं है, तो ये बहुत शोर मचाएंगे, तो इंस्टेबिलिटी रहेगी, लेकिन फिर भी सरकार बन जाएगी। अच्छा, अगर ये इनकी पार्टी के अगर कोई मुआवजा हो गया, इनकी पार्टी के लोग जीत गए, तो इनकी सरकार नहीं बनने दी जाएगी, फिर भी इंस्टेबिलिटी होगी। तो मुझे लगता है कि अगर इलेक्शन हो जाते हैं तो अपेरेंटली यही समझ आती है, जो वहाँ की मशीनरी है, रियासती मशीनरी है, अगर उन्होंने इतना जतन किया है पूरी लीडरशिप पीटीआई की जेल को फेंक के, जेल के अंदर फेंक के, तो वो यही उनका मकसद है कि इनकी पार्टी अभी इक्तदार में ना आए। तो अभी ये इक्तदार में नहीं आएंगे, हारने की सूरत में रोला शोला डालेंगे। रोला उस तरह डाल नहीं सकते, खान साहब जेल में हैं, लीडरशिप जेल में है और काफ़ी आयरन फिस्ट किस्म का क्रैक डाउन चल रहा है, तो वो और भी चलेगा।
तो बेसिकली
तो फिर, फिर ये एक एक जिस जिस तरह हमने शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट देखी, जैसी भी थी, हंगामा था, लेकिन फिर भी उन्होंने कुछ काम कर लिए। तो इसी तरह जो नई हुकूमत बनेगी वो कुछ ना कुछ काम कर लेगी।
ये बेसिकली सोल्यूशन, पॉलिटिकल सोल्यूशन है, पॉलिटिकल प्रोसेस को ऑन रखने का ये हल नहीं है। एब्सोल्यूट स्टेबिलिटी का कोई चांस नहीं हो सकता, लेकिन ये इस वक्त के लिए पॉलिटिकल सोल्यूशन यही पॉसिबल है। आपकी
पॉलिटिकल सोल्यूशन भी यही पॉसिबल है, यही कॉन्स्टिट्यूशन भी कहता है पाकिस्तान का, यही इस वक्त जिसे कहते हैं लॉजिकल बात भी है। और जाहिर है वहाँ पे आइडियल तो कुछ भी नहीं होना ना।
चलिए, आज के बिला तकल्लुफ़ शो में बिला तकल्लुफ़ तबसरों का बहुत बहुत शुक्रिया। आज का बिला तकल्लुफ़ शो Tahir Gora और मेरे साथ देखने का बहुत शुक्रिया। आप हमारे TAG TV के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे इसी चैनल पर मौजूद डोनेट के बटन को क्लिक कर कर आप हमें PayPal, पेट्रियन या क्रेडिट कार्ड के ज़रिए डोनेट कर सकते हैं। Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.